पश्चिमी सिंहभूम जिले के मुफस्सिल थाना क्षेत्र में उलीझरी में निर्माणाधीन मेडिकल कॉलेज में रविवार की रात हादसे में मरने वाले दोनों मजदूरों के परिजनों को लंबी खींचतान के बाद मंगलवार को 11-11 लाख रुपए मुआवजा पर सहमति बनी। रविवार की रात के अंधेरे में सो रहे मजदूरों को ट्रक ने रौंद दिया था। इस घटना में दो मजदूरों की मौत हो गई थी और एक गंभीर रूप से घायल है, जिसका इलाज एमजीएम अस्पताल जमशेदपुर में हो रहा है। मेडिकल कॉलेज का निर्माण कार्य तेलंगाना के हैदराबाद की कंपनी केएमवी प्रोजेक्ट द्वारा कराया जा रहा है। बिहार के मुजफ्फरपुर जिले के रहने वाले तीन मजदूर राजकुमार भगत, दीपू राय और गुड्डू कुमार राय काम खत्म होने के बाद सो रहे थे। बिजली नहीं थी, इसलिए गर्मी के कारण तीनों खुले स्थान पर सोए हुए थे। इस दौरान बैक हो रहे ट्रक ने तीनों को कुचल दिया। आनन फानन में तीनों को चाईबासा सदर अस्पताल लाया गया, जहां चिकित्सकों ने दीपू राय को मृत घोषित कर दिया, जबकि इलाज के अभाव में राजकुमार भगत की रात में ही मौत हो गई थी। सोमवार को दोनों मृतकों के परिजन 25 लाख रुपए मुआवजा की मांग रखे, लेकिन कंपनी की ओर से टाल मटोल किया जाता रहा। आक्रोशित परिजनों ने मुआवजा के बिना शव को ले जाने से इनकार कर दिया और शव लदे वाहन को सदर अस्पताल परिसर में ही खड़ा कर दिया। मंगलवार शाम तक दोनों मजदूरों का शव अस्पताल परिसर में ही पड़ा रहा, जिससे बदबू फैलने लगी और लोग परेशान हो गए। आखिरकार शाम को मुफस्सिल थाना प्रभारी मौके पर पहुंचे और दोनों पक्षों की बातचीत के बाद 11-11 लाख रुपए मुआवजा पर सहमति बनी। तब परिवार के लोग शव को ले जाने के लिए राजी हुए। मंगलवार की रात आठ बजे तक कंपनी की ओर से मुआवजा राशि का भुगतान नहीं हो पाया था, जिसके कारण मृतकों के परिजन सदर अस्पताल परिसर में ही जमे हुए हैं।
अंतिम निर्णय यही उन्होंने सुनाया कि हम दोनों मृतक के परिवार के खाते में दस दस लाख रुपया दे देंगे और एक लाख रुपया कैश देंगे, जिसका दाह संस्कार आने जाने में जो खर्च हुआ उसके लिए हम देंगे। टोटल ग्यारह लाख की बात हुई है और समझौता इसी पर दिया गया है क्योंकि वह गरीब है। हम लोगों ने देखा कि उसका भला हो जाएगा, छोटा छोटा बच्चा है, उसका कुछ परवरिश में यह पैसा काम आ जाएगा।
आपसे फिर मुलाकात होगी कुछ नई खबरों के साथ। तब तक बने रहे हमारे चैनल पर। धन्यवाद।